मुमकिन हो पाएगा modi के रथ को रोक पाएंगे ये लोग मिलके?
नहीं नहीं, देखिए, सबसे पहली बात तो आप लड़ाई लड़ रहे हैं प्रधानमंत्री modi के खिलाफ। मजाक तो दुनिया में किसी का भी उड़ाया जा सकता है। काशीराम जी ने कहा था कि पहला चुनाव हारने के लिए, और दूसरा हराने के लिए, और तीसरा जीतने के लिए। बयासी दिन बचे हैं लोकसभा चुनाव में। राम मंदिर का उद्घाटन झेलना है देश को।
झेलना है। नमस्कार, आप देख रहे हैं भारत समाचार का डिजिटल प्लेटफॉर्म, आपके साथ मैं हूं स्वाति श्रीवास्तव। और आज हम बात कर रहे हैं भारत समाचार के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर एक ऐसी शख्सियत की जो UTTAR Pradesh की राजनीति में अपनी आक्रामक शैली, अपनी गंभीर शैली और कहा जा सकता है कि एक अलग मिजाज के लिए बहुत फेमस हैं। मेरे साथ इस वक्त भारत समाचार के स्टूडियो में आसिम वकार जी हैं, ताल्लुक रखते हैं ए I am I am से। बहुत स्वागत है सर आपका भारत समाचार के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। सर, आज हम चर्चा की शुरुआत करते हैं और आपसे जानते हैं कि UTTAR Pradesh की राजनीति बहुत महत्वपूर्ण होती है देश के लिए, किसी भी लिहाज से इसको किस तरीके से देखते हैं, उसमें आपकी अपनी पार्टी की, ओवैसी जी की कितनी भूमिका है, इसको किस तरीके से देखते हैं?
ना देखिए, UTTAR Pradesh भारत को कई प्रधानमंत्री दे चुका है। अभी जो प्रधानमंत्री हैं वो भी भारत के जो प्रधानमंत्री हैं वो UTTAR Pradesh से ही हैं। UTTAR Pradesh अपनी एक अलग पहचान, अलग पॉलिटिकल फील्ड, अलग आइडियोलॉजी के लिए जाना जाता है। इसमें देश के हर नेता का योगदान है, हर दल का योगदान है। और मैं समझता हूं कि ओवैसी साहब ने जो जागरूकता चलाई लोगों के बीच में, विशेष लोगों के बीच में, वो जागरूकता इससे पहले कभी नहीं थी। आज आदमी ये सोच रहा है कि हमें अपना हक चाहिए तो कैसे मिलेगा, लड़ाई कैसे लड़ी जाए, कैसे मुकाबला किया जाए। और मैं समझता हूं कि ओवैसी साहब जैसे कम से कम दस से बीस लीडर और होने चाहिए।
होने चाहिए,
अगर दस बीस लीडर ओवैसी साहब जैसे आ जाएंगे तो मैं समझता हूं कि राजनीति की दिशा और दशा दोनों बदल जाएगी।
बदल जाएगी। अगर पिछले कुछ चुनावों की बात करें तो बहुत ज्यादा सक्रियता दिखी नहीं उनकी। 2024 के लिए इंडिया गठबंधन से भी आप लोग काफी अलग-अलग दिख रहे हैं। आपको लगता है कि आ, सारी चीजें हो पाएंगी मुकम्मल? इतनी गंभीर परिस्थितियां, जिस तरीके से आरोप लगते हैं सांसदों के खिलाफ जो हुआ लोकसभा में, आप सभी जानते हैं क्या परिस्थितियां हैं, वो लगता है कि इतना मुमकिन होगा आप जैसे दलों के लिए?
एक बार में आपने दो सवाल पूछ लिए, एक आपने हमारी भूमिका पूछ ली और दूसरा संसद में जो चल रहा उस पर पूछ लिया। देखिए, हमारी जो भूमिका है वो जग जाहिर है, आप भी जानती हैं और विपक्ष भी जानता है और पक्ष भी जानता है कि हमारी भूमिका सिर्फ ये है कि हम भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है उसको देश की सत्ता से बेदखल करना चाहते हैं और ईमानदारी से करना चाहते हैं।
जी।
हमारे अलावा शायद ही कोई ऐसा हो जो इतनी ईमानदारी से लड़ रहा हो, लेकिन हमें उतना रिजल्ट नहीं मिल रहा है, ये हम आपकी बात मानते हैं। भारतीय जनता पार्टी के साथ कोई भी कहीं भी जा सकता है, एमआईएम, असद ओवैसी और असीम वकार को छोड़कर हमारी गारंटी हम नहीं जाएंगे। तो सबसे ज्यादा ताकत के साथ और सबसे ज्यादा उसूलों के साथ हम ही लड़ रहे हैं।